हमाज की सुरंग में हेजबुल्ला तीन हफ़ते बाद भी इसराईल हमाज के लड़ाकों को जमीन पर रौन नहीं पाया है तीन हफ़ते बाद भी इसराईल की आईडेअप लगातार गाज़ापतची वेस्पञ और लिबनान याउंग और अन्धा धुन बंबारी कर रही है तीन हफ़ते बाद भी इसराइल को समझ नहीं आ रहा है कि 500 किलोमेटर लंबी हमास की सुरंगों में हिजबुल्ला के लड़ाके कैसे पहुँच गए और अब हिजबुल्ला के लड़ाके हमास के साथ मिलकर इसराइली सेंकों के खिलाफ सुरंग वाला गुरेला वॉर्ड कैसे करने लगे हैं हम आपको आज इसराइल की खुपया एजनसी मुसाद और शिन बित का वो खुलासा बताने जा रहे हैं जिसकी वज़ा से प्रधान मंत्री नेतन याहू ने आखरी वक्त में गाजा में जमीनी हमलों को मंजूरी देने से मना कर दिया है इस पर हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे सुरंग में घुसे हमास किल दोसो उनहत्तर साइरेट मटकप आप गाजा पट्टी में जितने बड़े खुन खराबे की कलपना कर सकते हैं कर लीजी क्योंकि आपकी कलपना और सुच से कहीं ज्यादा खुनी जंग गाजा में हो रही है गाजा जंग अब इसराइल के वजूद से जुड़ गई है या तो अब यहूदियों का इसराइल रहेगा या फिर मुस्लिम देशों के हीरो बने हमास का गाजा इसराइल को मिटा देगा इसराइल के पूर ब्रधान मंत्री एहुद बराक ने अब ऐसा खुलासा कर दिया है जो गाजा की जंग को शायद दुनिया की सबसे खुनी जंग बनाने जा रहा है बराक ने दावा किया है कि इस वक्त गाजा पटे में हमास की सुरंगों में इसराइल के सबसे माहिर और बेरहिम सैनिक हमास के लड़ाकों और कमांडरों को चुन चुन कर मार रहे हैं इसराइल के पूर प्रधान मंत्री एहुद बराक ने न्यूज वीक मैगजीन को दिये इंटर्वियू में दावा किया है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसराइल की आईडिय एफ को गाजा पटी में बेहत शातिर और कुरूर हमास लड़ाकों से लड़ना पड़ रहा है इसराइल के पूर प्रधान मंत्री एहुद बराक ने दावा किया है कि सुरंग में घुस कर हमास के लड़ाकों को मारने के लिए इसराइल ने अपने सबसे माहिर और बेहतरीन सेनिकों को भेजा है जिन्हें 279 सायरेट मठकल के नाम से जाना जाता है इसराइल की ये ऐसी खुप एसेनिकों की यूनिट है जो बेहत देज दिमाग और दिलेरी से हमास के लड़ाकों को खत्म कर रहे है दावा किया गया है कि इसराइल की 279 सायरेट मठकल ही हमास के कमांडर और डिप्टिक कमांडर्स को चुन चुन कर मार रही है भस गया इसराइल हमास की सुरंग में हिस्बुल्ला गाज़ा पट्टि की जमीन पर लाशों का अमबार लग रहा है हमास के 12 से 15 कमांडरों इसराइली सेना ने मार दिया है लेकिन अब पता चला है कि गाजा पटी में हमास की सुरंगों में एंटी टैंक मिजाईलों से लैस हिजबुल्ला के हजारों लड़ाके मौजली जो इस्राइली सेना पर हमले कर रहे हैं हिजबुल्ला के लड़ाकों ने एंटी टैंक मिजाईल से अब तक का इसराइली सेन को कमारने का दावा किया है खबर तो यहां तक आ रही है कि एरान के इशारे पर लेबनान के हिजबुल्ला ने इसराइली सेना से सीधी जंग के लिए गाज़ा पट्टी को फाइनल वार जोन बना दिया है इरान से मिली बेहतरीन ट्रेनिंग के बदालत हिजबुल्ला के साथ लड़ाके इसराइल के किसी यम्दूद से कम नहीं है अगर हमास हिजबुल्ला और दूसरे जिहादी कुटों के लड़ाकों को जोड़ दिया जाए तो इस वक दो लाग च्छे आलिस हजार से ज्यादा खुंखा लड़ाके गाज़ा, इसलाम और जिहाद के नाम पर इसराइलियों को गाजर, मूली की तरह काटने पर उतारू हो चुके हैं इसके अलावा हिजबुल्ला के पास पैंतालिस हजार ऐसे लड़ाके हैं जो अमेरिका और रूस की स्पेशल फूर्ट्स के सैनिकों की तरह जंग करने में माहिर हैं हजबुल्ला चीफ हसन नसर अल्ला यहां तक दावा करते हैं के उनके पास तेड़ लाग से ज्यादा मिसाइले हैं जो इसराइल को मिडल इस्ट के नक्षे से मिटा दें कमा तमक्न अदद मिन अल्मुजाहिदीन मिन इनसिहाब बसलाम मिन काइद अरीम अल्दी तदुम विहदत लास्तिखबारात तमानियत आलाफ वमिएतीन बाद इन्तिहाइ मुहमतिहिं फीहा हमास के लड़ाके तो यहां तक दावा कर रहे हैं कि 500 किलोमेटर में फैली 1300 से ज्यादा सुरंगे इसराइली सेनिकों की कबर साबित हूँ हमास के प्रवक्ता गाजी हमद ने कहा है कि हम गाजा पट्टी में इसराइल का सर्ब नाश कर दें मखला प्रवक्ता में हमद गजे ओफ्म में अग्मिन, जाफाल, इजिब्टेन बेखने करें चिर्टेंडाइब आपनी दूपारे बाइजारान। मैं जा चुक्तिक बिशना में करें को डिधार हैं। 20 साल तक गाजा को रौंदे का इसराइल इधर इसराइल ने गाजा पट्टी वेस्ट बैंक और हिजबुल्ला के लड़ाखों पर इसराइली सेना ने हमले इतने तेज़ कर दिये हैं कि हमास और हिजबुल्ला को समलने तक का मौका नहीं मिला है इस्राइल के पूर प्रधान मंत्री एहुद बराक ने दावा किया है कि इस्राइली सेना अगले 10 से 20 सालों तक 41 किलोमेटर लंबी और 10 किलोमेटर चाड़ी गाजा पट्टी को अपने कब्से में रखेगी अगले 20 साल तक गाजा में हमास की आने वाली नसल तक को इस्राइल की आईडियफ पूरी तरह से सफाया कर देगी पिछले 24 घंटे में इस्राइली सेना ने गाजा में हमास के ठिकानों पर हमले पेस कर दिये हैं इस्राइली सेना ने हमास के 400 से ज्यादा ठिकानों पर बंबारी इसमें हमास के तीन डिप्टी कमांडरों समेव सेकडों फिलिस्तीनी नागरे को लड़ा के मारे गए हैं जरा देखे इस्राइल के आईडिय अफ क्या दावा कर रही है गाजा में 24 घंटे में 704 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है इस्राइल ने मस्जिदों में बने हमास के कई कमांड सेंटर भस्त कर दी एक सुरंग भिनाश्ट कर दी जिसके जरिया आतंकी समुद्र के रास्ते इस्राइल में घुसपैट करते थी इस्राइली सेना के मताबिक एर पोर्स ने गाजा पट्टी में हमास के 400 ठिकानों को निशाना बनाया इस हमले में काई हमास कमांडर भी मारे गए हैं इस्राइल के मताबे में हमास के। नूसीरत शाती और अल्फ वरखन बटालियन के डिप्टिक कमांडर मारे गए हैं। लेबनान बॉर्डर पर भी इस्राइल ने हिज्बुल्ला पर भीशन हमले की हैं। अब तक हिजबुल्ला के 42 लड़ा के इसराइली हमले में मारे जा चुके हैं। अब तक हमास मुसलिम देशों के बीच हीरो बनता जा रहा है। कतर भी अब इसराइल के खिलाब खुल कर बोलने लगा है। जब कि जॉर्डन, लिबनान, सीरिया, एरान, तुर्की और दबी जुबान में मिस्र भी इसराइली हमलों को लेकर सक्त तेवर दिखाने लगा है। लेकिन इसराइल के पी-एम नेतन याहू ने सैनकों का होसला बढ़ाते हुए फिर कहा है कि इसराइल गाजा से हमास का पूरी तरह से खात्मा करने के बाद ही जंग रोकेगा। इसराइली सैनके प्रवक्ता ने तो साप कह दिया है कि एरान हमास की आड़ में जिस आग से खेल रहा है वो उसे बहुत भारी बढ़ेगी।